Hey guys, this is Adil Ahmed, welcome to our YouTube channel ad electron. I hope आप लोग अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये एक hand wash, automatic hand wash system बनाया है। तो इस पर आपको टच की भी फैसिलिटी मिल जाती है और ये बहुत ही एक्यूरेट है। तो यहाँ पे मैंने अल्ट्रासोनिक का यूज़ किया है और बहुत सारे सेंसर का भी यूज़ किया है, जो कि मैं आगे वीडियो पे आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये एक परफेक्टली वर्क कर रहा है। आप इसके स्पीड को, जितनी क्वांटिटी ये हो रहा है, ऑन कर रहा है, इसे भी आप बढ़ा घटा सकते हैं। और इसके जो टॉप को मैंने ट्रांसपेरेंट रखा है, जिससे इसकी खूबसूरती और भी बढ़ चुकी है, जिससे आप इसके इलेक्ट्रॉनिक्स, अंदर के इलेक्ट्रॉनिक्स को भी आप देख सकते हैं। तो ये इसे किस तरह से बनाया है ये सब कुछ आज हम जानेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पे एक माइक्रो कंट्रोलर atmega8A का यूज़ किया है। तो यहाँ पर हम एट ए को प्रोग्राम करेंगे, किस तरह प्रोग्राम करना है वो भी हम जानेंगे। और यहाँ पे कुछ कैपेसिटर और यहाँ पे क्रिस्टल का यूज़ किया है। ये क्रिस्टल आपको थोड़ा डिफरेंट दिख रहा होगा क्योंकि ये बड़ा क्रिस्टल है, ये भी चल जाएगा। और यहाँ पे मैंने यहाँ 3.7 वोल्ट की बैटरी चार्जर का यूज़ किया है। और यहाँ पे प्रीसेट एक टेन के का और यहाँ पर दो टच स्विच का यूज़ किया है। और ये टच स्विच बहुत ही चीप प्राइस पे मिलता है। यहाँ पे मैंने कुछ रेजिस्टेंस का यूज़ किया है। आप कोई भी रेजिस्टेंस का यूज़ कर सकते हैं, मतलब कोई भी क्वालिटी का रेजिस्टेंस का यूज़ कर सकते हैं, मेटल फिल्म, कार्बन फिल्म। यहाँ पे मैंने रेगुलेटर और यहाँ पे एक मॉसफेट, जिससे मैं इस मोटर को रन करूँगा, पंप को रन करूँगा। और यहाँ पे एक मैंने relay और कुछ components का यूज़ किया है। और यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर्स का यू भी यूज़ किया है मैंने। तो बेसिकली मेरा ये है कि मैं यहाँ पर एक relay का module भी बनाऊँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जो मोटर यूज़ किया है वो ये मोटर है। तो ये बहुत ही अच्छा मोटर है और इसके अंदर पानी बिल्कुल ही नहीं जाती, तो ये ख़राब नहीं होता है। थोड़ी सी ये कॉस्टली है पर ये बहुत ही अच्छी है लॉन्ग टर्म के लिए। और यहाँ पे मैंने पाइप यूज़ किया है जिसे मैं हार्डवेयर शॉप से लाया हूँ। और इस मोटर को चलाने के लिए IRFZ44N का मॉसफेट यूज़ किया है। और यहाँ पे मैंने थ्री एम एम का blue, blue L E Ds use किया है। और यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कॉपर प्लेट का भी यूज़ किया है, कॉपर बोर्ड। और इस तरह से आपको वायरिंग कर लेना है। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो रही थी इसलिए मैंने यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड किया है, तो आप वीडियो का आनंद लें। और यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह से मैंने एक सिर्फ मैं पहले arduino, छोटा सा arduino को तैयार कर रहा हूँ। जी हाँ, ये एक छोटा सा arduino को मैं तैयार कर रहा हूँ, फिर मैं इस पर प्रोग्राम करके देखूँगा। अगर इसमें कोई दिक्कत आएगी तो मेरे इसी सेक्शन में आएगी। अगर मैं पूरा, पूरा सर्किट को बनाकर फिर मैं इस पर टेस्ट करता तो मुझे पता नहीं चलता कि कहाँ पे दिक्कत है। तो चलिए अब हम इस पे आईसी लगाएंगे और इसमें एक ब्लिंक कोड डालेंगे। जी हाँ, ब्लिंक कोड जो हमारे एग्जाम्पल पे रहता है। तो ये atmega8A है। अगर आपको इसे प्रोग्राम करना सीखना है तो आप मेरे कमेंट कमेंट कीजिए, वरना यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो है जिस पे इसे प्रोग्राम करने के लिए बताया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा एलईडी ग्लो हो रहा है, ब्लिंक हो रहा है, इसका मतलब हमारा प्रोग्राम बहुत ही अच्छे से इस पर हो रहा है। तो अब हम आगे का सर्किट बनाना जारी रखेंगे। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले रिले ले लिया है पाँच वोल्ट का और इस पे हम एक रिले सर्किट बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने डायोड और ट्रांजिस्टर और कुछ रेजिस्टेंस का यूज़ करूँगा। आप चाहे तो रिले मॉड्यूल का भी यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास नहीं है इसलिए मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक touch sensor को लिया हूँ मैं और इस पर तीन wires को इस तरह से मैं सोल्डर कर दूंगा। इसमें से आपका एक वीसीसी, एक ग्राउंड और एक आउटपुट होगा। यहाँ पे हमने पूरा पिन इस तरह से लगा देना है। तीन वायर लिए है अलग अलग कलर के, आप भी इस तरह के वायर ले ताकि आपको वायरिंग करने में आसानी हो। तो हमने यहाँ पे रिले का यूज़ किया है। उस रिले जब हम touch sensor पे टच करेंगे तो हमारा रिले जो एक्टिव हो जाएगा, जिसकी वजह से हमारा जो प्रोडक्ट है, जो हमारा project है वो भी ऑन हो जाएगा, पावर ऑन हो जाएगा। ऐसा हमने कोई भी फिजिकली स्विच नहीं लगाया है, इसका मतलब मैकेनिक स्विच नहीं लगाया, इसका मतलब ये हमारा थोड़ा सा project जो है आधा ऑन रहेगा, मतलब रिले हमारा ऑन रहेगा, touch sensor हमारा ऑन रहेगा। जैसे हम इसमें टच करेंगे तो ये आगे पावर सप्लाई से प्रोवाइड कर देगा, जिसकी वजह से हमारा जो माइक्रो कंट्रोलर ऑन हो जाएगा। अब आती है माइक्रो कंट्रोलर को हमने प्रोग्राम करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जाएंगे एग्जाम्पल पर। एग्जाम्पल पर जाने के बाद हम Arduino as ISP select करेंगे, जिसकी वजह से हमारा जो arduino पे ये प्रोग्राम अपलोड करेंगे। इस प्रोग्राम को अपलोड करने के बाद हमारा जो arduino होगा वो हमारा बूट लोडर बंद करने के काबिल हो जाएगा। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। अगर आप में आपको बूट लोडर बंद करने में कोई दिक्कत हो रही है तो आप जाकर मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे Arduino ISP है। मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा, अगर आप फर्स्ट टाइम इस तरह से कर रहे हैं तो आप Arduino 8 mega thirty two eight P का यूज़ करें ताकि तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो हमारा बूट लोडर है वो बोर्ड पर जा चुका है। अब हमें यहाँ पर यहाँ पे 8 मेगा एट ए का यहाँ पर से कोड लेना होगा। तो यहाँ पर हमारा जो 8 मेगा एट ए है वो आपको Arduino IDE पे नहीं मिलेगा, इसलिए मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप डिस्क्रिप्शन पर एक लिंक दिया है, वहाँ से आपको ये URL copy कर लेना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले फाइल पे जाना है। फाइल पे जाने के बाद इस तरह से आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करना है। तो यहाँ पे आपको URL को कॉपी कर लेना है। आपको भी सेम इसी तरह से मिल जाएगा। अगर आप मोबाइल पर भी कर सकते कर सकते हैं, आप मोबाइल पर से भी आप प्रोग्राम कर सकते हैं।
तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने यू आर एल डाल दिया है। उसके बाद अब हम यहाँ पर बोर्ड पर जाएंगे और देख सकते हैं अभी यहाँ पे हमारा कोई भी एट मेगा एट ए नहीं है। तो अब यहाँ बोर्ड मैनेजर पे जाएंगे, यहाँ पर अब हम सर्च करेंगे और सर्च करने पर आपको वो बोर्ड अगर नहीं मिलता है तो आपको थोड़ा सा इंटरनेट को आपको ऑन करना पड़ेगा, उसके बाद आपको सर्च करना पड़ेगा। और ये बहुत ही इजी प्रोसेस है। अगर आपको समझ ना आए कि किस तरह से प्रोग्राम करना है एट मेगा एट ए को, तो आप यूट्यूब पे और सारे वीडियोस है, आप चाहे तो गूगल भी कर सकते हैं, तो वहाँ पर से भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। अगर फिर भी आपको परेशानी हो तो आप कमेंट करिए, तो मैं इस पर भी वीडियो बना दूंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें एक सर्च करना है, यहाँ पे आपको सर्च बार मिल जाएगा और यहाँ पर सर्च करने मिनी, मिनी कोर आपको यहाँ पे देख सकते हैं नीचे पर आपको मिल जाएगा। ये मिनी कोर से आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड होने में थोड़ा सा टाइम लेगा, मैंने स्किप किया है लेकिन आपका ये थोड़ा सा टाइम लेगा। डाउनलोड होने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे बोर्ड मैनेजर पर कि हमारा जो है ये बोर्ड आ चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं मिनी कोर आ चुका है, यहाँ पे एट मेगा एट ए भी आ चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं इसे सेलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद हमारा जो प्रोग्राम होगा वो एट मेगा एट ए पे होगा। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद अब यहाँ पर मैंने यहाँ पे सेव किया है, ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कोड, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मैंने कोड यहाँ पे लगा इंसर्ट कर लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये कोड है। तो आप यहाँ पर से स्पीड कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, मोटर का स्पीड भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर से आप मोटर का भी स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको अपलोड किस तरह करना है तो आपको पूरा वीडियो ज़रूर देखना है, तभी आपको पता चलेगा अपलोड किस तरह करना है। तो यहाँ पर से अपलोड नहीं करना है, आपको जाना है स्केच पे। स्केच पे जाने के बाद यहाँ पर से आपको अपलोड करना है, तभी आपका अपलोड होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा अपलोडिंग हो चुका है। अब हम सर्किट डायग्राम की तरफ से तरफ फिर आते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो सर्किट डायग्राम है कुछ इस तरह है।
तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने सर्किट डायग्राम बना लिया है। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं हमने कुछ मॉड्यूल का जो यूज़ किया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ultra sonic sensor है और यहाँ पे हमने एट मेगा थर्टी टू एट का यूज़ किया है। आप चाहे तो एट मेगा एट ए का भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। दोनों का सर्किट डायग्राम सेम रहेगा, पिन आउट भी सेम है। तो यहाँ पर हमने जो रिले का जो हमारा सर्किट डायग्राम हमने सर्किट बनाया था उसकी जगह मैंने यहाँ पे मॉड्यूल का यूज़ किया है। अगर मैं यहाँ पे सर्किट बनाता है तो बहुत ज़्यादा हमारा सर्किट बड़ा हो जाता है और समझने, समझने में भी दिक्कत होती, इसलिए मैंने यहाँ पे मॉड्यूल का यूज़ किया है। और यहाँ पे हमारा touch sensor का भी आप देख सकते हैं और यहाँ पे हमारा पावर हमारा पावर प्रोटेक्शन module है और यहाँ पे बैटरी का हमारा कनेक्शन है और यहाँ पे देख सकते हैं हमारा बूस्ट कन्वर्टर है का यूज़ किया है। और यहाँ पे IRFZ44N और ये हमारा मोटर पंप की जगह मैंने इस तरह मोटर यूज़ किया, ये मोटर पंप है। तो अब हम इसके सर्किट डायग्राम को पिन आउट को जानेंगे किस तरह से यूज़ किया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो आईसी है उसका जो हमने प्रोग्रामिंग पिन है वो ये है। तो इन सबको मैंने अच्छे से मेंशन किया, आप इसमें से प्रोग्राम कर सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आपको जानना है इसे प्रोग्राम कैसे करते हैं तो मेरी पिछली वीडियो आप देख सकते हैं, उस पर मैंने बताया किस तरह से हम एक आईसी को प्रोग्राम कर सकते हैं। अगर आपको थर्टी टू एट को प्रोग्राम करना है तो अब आपको ये माइक्रो कंट्रोलर जो हमारा arduino बोर्ड है उसमें से पुराना वाला आईसी को हटाकर नया वाला आईसी हमारा जो एट मेगा है हमें उसे डालना होगा। फिर बर्न बूट लोडर करके फिर उसे प्रोग्राम करके फिर हमें सर्किट बोर्ड पे लगाना होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं और जो हमारा रिले का हमारा कनेक्शन है ये, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पे हमारा जो module का कनेक्शन है ये आप देख सकते हैं, touch sensor का जो कनेक्शन है हमारा वीसीसी हमारा इसका वीसीसी पे किया है और फिर हमारा आउट है जो हमारा रिले के पिन आउट पे किया है। और यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो है ये module है और इसका हमने ग्राउंड को कनेक्ट नहीं किया है मोटर से। तो बहुत लोग को सोचेंगे कि यहाँ पे प्रिंट मिस ये मतलब हमारा जो वायर है छूट गया है कि मैंने जानबूझकर इसे कनेक्ट नहीं किया है। अगर मैं इसके ग्राउंड को मोटर के ग्राउंड से कनेक्ट कर देता हूँ तो मोटर हमारा कंटिन्यूसली वर्क करेगा, क्योंकि इसका जो हमारा इनपुट है वो यहाँ पर से और जो आउटपुट है हमारा वो यहाँ पर से है, मतलब डायरेक्ट है, देख सकते हैं। तो हमारा डायरेक्ट है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक IRFZ44N का मॉसफेट का यूज़ किया है, जिससे हम इसके ग्राउंड को कंट्रोल कर सकते हैं, ऑन ऑफ स्विच कर सकते हैं। तो इसलिए मैंने ग्राउंड को इस पे लगाया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे मेंशन किया हुआ है जो हमारा ड्रेन है वो मोटर के ग्राउंड से कनेक्ट होगा और जब हमारा गेट है वो हमारे डिजिटल पिन टेन से कनेक्ट होगा। तो देख सकते हैं यहाँ से हमारा कनेक्ट है। तो इस तरह से हमारा मोटर स्विच वर्क करेगा और ये बिल्कुल भी हीट नहीं होता है। आप चाहे तो यहाँ पर भी आप मॉसफेट का यूज़ कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल ही बहुत ही अच्छा से वर्क कर रहा है, जैसा कि मैंने देखा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यहाँ पे क्रिस्टल और दो पीएफ का कनेक्शन दिया हुआ है। तो आपका पिन डायग्राम बिल्कुल सेम मिल जाएगा, देख सकते हैं आप। यहाँ पर आप पिन को देखकर काउंट करके आप यहाँ पर सर्किट डायग्राम समझ सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं हमारा अल्ट्रासोनिक सेंसर का यहाँ पे कुछ हमारा पिन आउट है, किस तरह से हमने डिजिटल फाइव पे ट्रिगर को यूज़ किया है, यूको पिन में हमने डिजिटल फोर को यूज़ किया है और हमने जो हमने कोड जो बनाया है उस पर भी आपको अच्छे से मेंशन मिल जाएगा, उसमें से भी आप समझ सकते हैं अल्ट्रासोनिक सेंसर को किस तरह से कनेक्ट करना है। और जो हमारा एलईडी है, जो हमारा अल्ट्रासोनिक जब हमारा ऑन होगा तब ये एलईडी हमारा मतलब ट्रिगर करेगा, तो हमारा एलईडी भी ट्रिगर होगा और मोटर भी ट्रिगर होगा। तो इस तरह से हमने यहाँ पे लगाया है। तो देख सकते हैं एलईडी का जो हमारा वीसीसी है वो डी नाइन है। तो इस तरह से हमारा ये वर्क करेगा। अगर आपको फिर भी नहीं कुछ प्रॉब्लम हो, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, आप हमें कमेंट कर सकते हैं, तो मेल कर सकते हैं, जिससे हम आपको प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं।